Hi guys, all and help and tricks channel पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में आप लोगों को मैं फिर से और एक लोन एप्लीकेशंस का review दूंगा। इस एप्लीकेशंस का नेम है कैश पॉकेट। तो चलिए इस वीडियो के थ्रू देख लेते हैं इस एप्लीकेशंस का लोन प्रोसेस और जान लेते हैं कि एप्लीकेशन रियल है या फेक है और ये एप्लीकेशन सच में लोन प्रोवाइड करता है कि नहीं और आप लोगों को इस एप्लीकेशंस पे लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं चाहिए। तो गाइस ज़रूर वीडियो को आप लोग इन तक देखिएगा और गाइस अगर कोई चैनल पे नए विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो गाइस चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस कैश पॉकेट एप्लीकेशंस को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस इस टाइप का आ जाता है, maximum loan amount up to one lakh fifty thousand. तो नीचे अप्लाई नाउ का ऑप्शन से अप्लाई नाउ पे क्लिक करने के बाद आ जाएगा लॉगिन का ऑप्शन। लॉगिन करने के बाद आ जाएगा basic information. Basic information fill करने के बाद नीचे नेक्स्ट का जो ऑप्शन है नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको लोन अमाउंट और टेन डेज सेलेक्ट करना होगा। तो सपोज आप लोगों ने इस एप्लीकेशन की तरफ से one lakh fifty thousand loan three hundred sixty five days के लिए सिलेक्ट किया है, ठीक है। और नीचे आपको रिसीविंग बैंक अकाउंट का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट डिटेल्स फिल करना होगा। तो बैंक अकाउंट डिटेल्स फिल करने के बाद नीचे सबमिट का जो ऑप्शन है सबमिट पे क्लिक करने के बाद आ जाएगा ऑडिटिंग का ऑप्शन और नीचे आपको एक कॉस्ट देखने को मिल जाएगा टू हंड्रेड सिक्सटी एट रुपीज़। तो तो गाइस यहाँ पे ये कहा जाता है कि अगर कोई कैश पॉकेट एप्लीकेशंस की तरफ से one lakh fifty thousand loan three hundred sixty five days के लिए लेना चाहते हैं तो पहले कॉस्ट पे करना होगा टू हंड्रेड सिक्सटी एट रुपीज़। और कॉस्ट पे करने के लिए आप लोगों को काफ़ी सारे पेमेंट का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा, card, wallet, Paytm, net banking, UPI, Google Pay. तो कोई भी पेमेंट का ऑप्शन चूज़ करके अगर आप लोग कैश पॉकेट एप्लीकेशंस की तरफ से one lakh fifty thousand loan पाने के लिए पहले two hundred sixty eight rupees pay कर देते हैं तो आगे जाके कैश पॉकेट एप्लीकेशंस की तरफ से आप लोगों को लोन प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। कैश पॉकेट एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और ये एप्लीकेशन लोन प्रोवाइड नहीं करता है, सिर्फ लोगों को लोन देने के नाम पे लोगों से पैसा ले लेता है और आगे जाके लोन प्रोवाइड नहीं करता है। तो गाइस कैश पॉकेट एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें और लोन के लिए पहले कोई भी अमाउंट पे ना करें। तो गाइस अभी आप लोगों को मैं कैश पॉकेट एप्लीकेशंस का review दिखाऊंगा कि इस एप्लीकेशंस के बारे में क्या review दिया गया है। तो पहला review देख सकते हैं मनी टेकन ऐप्स। नीचे और review पे ये कहा गया है कि fake app, please don't download it, asking processing fees for loan. नीचे और review पे ये कहा गया है कि they are saying to pay the amount fast, fraud app, don't install fake app. तो गाइस कैश पॉकेट एप्लीकेशंस के बारे में जितने सारे review दिए गए हैं review पे साफ साफ कह दिया गया है कि कैश पॉकेट एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और ये एप्लीकेशन लोन प्रोवाइड नहीं करता है, सिर्फ लोगों को लोन देने के नाम पे लोगों से पैसा ले लेता है और आगे जाके लोन प्रोवाइड नहीं करता है। तो गाइस कैश पॉकेट एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन पे कभी भी लोन के लिए अप्लाई ना करें और लोन के लिए पहले कोई भी अमाउंट पे ना करें। तो गाइस यही था आज का एक छोटा सा जानकारी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए। तो आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।